जराज जोर से बोलिए पटना तक आवाद जानी चाहिए उनको मालुम पढ़ना चाहिए लखी सराय में भाजपा वाले इखटा हुए है मेरे साथ सभी लोग दोनो हाथ उड़ाएं चौबीस में सभी की सभी सिटे भाजपा को जिताने के संकल्प की मुठी भीचिये और प्रचन अवाद से बोलिए बारत मता की बारत मता की मंच पर उपस्थित भारतिय जन्ता पार्टी के लोग प्रिया प्रदेश अध्यक्स श्रिमान समराट चौदरी जी यही जिला जिनका मात्र भुमी है यही पैदा होने वाले हमारे नेता श्रिमान गिर्राज सिंग जी श्री अस्विनी कुमार चौबे जी नित्यानन्द राई जी विजय कुमार सिना जी श्रिमान राजा मोहन सिंग जी श्री विनोत तावडे जी श्री सुनील ओजा जी सुशिल कुमार मोदी जी रूतुराज सिना जी तार किशोर प्रसाज जी बहन रेणू देवी जी स्री नागेंद्र जी भिखुबाई स्री मंगल पांडे स्री संजय मयूक और मंच पर उपस्तित सभी विदायक महोदाए संसद महोदाए और आज मुंगेर की इस विशाल जन्सबा में ऐसे हवामान के बीच में भी बारिस के बीच में भी आये हुए प्यारे भाईयो बेनो माताओ और मेरे जिगर के टुकडे जैसे यूवा मित्रो आप सभी को नमस्कार मित्रो मैं पटना उत्रा तब मुझे बताया गया कि बारिस और आंदी है मुंगेर नहीं जा पाएंगे मगर यह सोग दाम के बाबा भोले बाबा की कृपा है कि बारिस और आंदी के बाउजोद आप लोगों के दर्सन मुझे प्राप्तो रहे हैं आप लोगों के सामने में उपस्ती जुए माताओ भाई और बेहनो यह बिहार हमेशा बदलाव और क्रांती की भूमी रहा है और इसी बिहार ने हमेशा ब्रश्टाचार के खिलाब एक आवाज बुलंद की आज यह जन्सबा जो है भारतिय जन्ता पार्टी के एक राष्ट्रिय कारेकरम जन्संपर कारेकरम का एक हिस्सा है देश के प्रदान मंत्री मोदी जी के शासन के नौ साल समाप ठो गए देश की जन्ता का धन्यवाद करने के लिए देश भर में भारतिय जन्ता पार्टी के कारेकरता हल लोग सबा में गए हैं और इसी के तहट मैं आज मुंगेर वालों को दो हाथ जोड़कर प्रणाम करकर धन्यवाद करने आया हूँ क्योंकि ये बिहार की ही जन्ता है जिसने 2014 में मोदी जी को 31 सिटे दी और 19 में 53% वाट के साथ 49 सिटे दी अब समय आ गया है कि एक दो सिटो का जो कमी रह जाता है उसको भी पूरा करना है 14 में आपने जिताया 19 में आपने जिताया अब 24 में सभी की सभी सिटे कमल के निसान को देने का काम करिये NDA को देने का काम करिये माताओ भाई और बेनो आपके असिरवाद से मोदी जी 9 साल तक देश के प्रदान मंत्री बने और इस 9 साल में धेर सारे काम मोदी जी ने देश के लिए किये अभी अभी एपल्टू बाबू नितिस कुमार जी पूछ रहे थे कि 9 साल में क्या किया अरे नितिस बाबू जिनके साथ इतना बैठे हो जिनके कारण मुख्यमंत्री बने जरातो लिहाज रखो 9 साल में देश बर में धेर सारे काम मोदी जी ने किये है मित्रो मोदी जी के ये नौ साल गरीब कल्यान के नौ साल है मोदी जी के ये नौ साल भारत गवरों के नौ साल है मोदी जी के ये नौ साल भारत उतकर्स ने नौ साल है और मोदी जी के नौ साल का सासन भारत की सुरक्षा के नौ साल का सासन है नितिस बाबो आज अगर सुनना चाते हो तो मैं पूरा हिसाब देने आया हूँ मित्रो मोदी जी ने ये नौ साल में इस देश के सतर करोड गरीबों के लिए डेर सारे काम किये हैं आजादी से अब तक देश के किसी प्रदान मंत्री ने देश के किसानों के बेंक एकाउंट में छे हजार रुपिया हर साल डालने का काम नहीं किया किसान सन्मान निधी के तहट देश के करोडों किसान और मेरे बिहार के 86 लाग किसानों को 18,000 करोड रुपिया सीधा बेंक एकाउंट में डालने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है जल जीवन मिसन के तहट गरीब के घर में नल से जल पहुचाना देश बर के 35 करोड गरीब जनता के घर में आजादी के 70 साल के बाद देश के किसी प्रधान मंत्री ने जल पहुचाने का संकल प्लिया बिहार के एक करोड साट लाग लोगों के घर में एक करोड साट लाग घरों में कनेक्शन देने का काम ये भारतिय जनता पार्टी के नेता नरेंद्र मोदी जी ने किया है करोड गरीवों को पांच लाग तक का पूरा स्वास्त का खर्चा नरेंद्र मोदी सरकार दे रही है अपने बिहार में बैट जाओ बैट जाओ बैट जाओ बैट जाओ अपने बिहार में पचोत्तर लाग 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 भारतियों को पांच लाग तक का सारा खर्चा स्वास्त का कोई भी सवाल हो नरेंद्र मोदी सरकार दे रही है अकेले बिहार में सवा करोड मताओं को एक करोड तीस लाग मताओं को घर में स्वाचाले बोना कर दिया एक करोड असी लाग लोगों को ढाई साल से मुप्तु में अनाज बेजने का काम ये नरेंद्र मोदी सरकार कर रही है मित्रो नरेंद्र मोदी सरकार कर रही है और साइतीस लाग 37 लाग लोगों को घर बना कर देने का काम नरेंद्र मोदी जे ने किया है नितीस बाबू हमारा इसाब पूछ रहे हो मैंने तो कहा बिहार के गरीबों के लिए हमने क्या किया आपने कहा था कि खाते तो खोले बौनी करा दो बौनी नई गरीब के घर में धेर सारा काम बेजने का काम हमारे नरेंद्र मोदी जी ने किया है मित्रो ये नौ साल भारत के गवड़ों के नौ साल रहे हैं मोदी जी के सासन में वीश्व भर में मोदी जी जहां जहां जाते हैं और मित्रो अभी अभी अमरिका गए थे इसके पहले जी सेवन की बेटक में गए कोई राष्ट्रा अध्यक्षिन का एपोइंट मांग रहा है कोई उनका हस्तागसर मांग रहा है और कोई-कोई पैर छुकर उनका आसिरवाद मांग रहा है मित्रो यह मोदी जी का जो सन्मान प मोदी जी का सन्मान नहीं है वो भारतिय जन्ता पार्टी का सन्मान नहीं है मोदी जी का जो सन्मान हुरा है यह मुंगेर वालो आपका बिहार की जन्ता का और 130 करोड भारतियों का सन्मान है जो नरेंद्र मोदी जी को मिल रहा है मोदी जी ने दुनिया में भारत को गवराव देनानी का काम किया है नरेंद्र मोदी जी ने ये नो वर्स के अंदर भारत को सुरक्सित करने का काम किया है मुझे बताओ मुंगेरवालो पहले जब कभी पाक प्रेरित आतंकवादियों के हमले होते थे इस सोनिया मन मोहन की सरकार कोई जवाब नहीं देती थी मोनी बाबा चुप होकर दिल्ली बेट जाते थे मोदी जी प्रदान मंत्री बने उरी और पुल्वामा में हमला किया पाकिस्तान वालों को लगा इस बार भी कुछ नहीं होगा वो भुल गए कि कॉंग्रेस की सरकार नहीं है यूपिये सरकार नहीं है ये भारतिय जनता पार्टी की सरकार है दसी दिन में मोदी जी ने सर्जिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में गुश कर आतंकवादियों का सफाया बुलाने का काम मुझे बताओ मुंगेर वालो एक कस्मीर जो है हमारा है या नहीं है अरे जोड से बोलो है या नहीं है दारा 370 हटनी चाहिए या नहीं हटनी चाहिए एक कॉंग्रेस जदयू, RJD, ममता, DMK सभी लोग 70-70 साल से दारा 370 को बच्चे की तरह घोदी में खिलाते थे बिहार वालो आपने मोदी जी को दूसरी बार प्रदान मंत्री बनाया मोदी जी ने 5 अगस्त 2019 को दारा 370 को उखाड कर फैंट दिया और एक कस्वीर हमेशा के लिए भारत माता का मुगुट मनी बन गाया ये सारे लोग संसद में इघटा होकर काउ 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 करते थे पूरी जमात और कहते थे दारा 370 हटाओगे तो खून की नदिया बैजाएगी अरे राहूल बाबा खून की नदिया छोड़ो किसी की कंकर चलाने की हिम्मत नहीं हुए है कंकर चलाने की नरेंद्र मोदी जी ने ये नौ साल के अंदर देश को सुरक्सीत करने का काम किया है माताओ भाईयो बैनो मोदी जी ने ये नौ साल के अंदर देश को विक्सीत करने का काम किया है और मैं आज मुंगेर में आया हूँ तब मैं इतना कहना चाहता हूँ कि मरेंद्र मोदी जी ने समग्र देश को धेर सारे इंफ्रास्ट्रक्चर के काम दिये और बिहार को भी धेर सारे काम दिये है मुंगेर से बेगु सराई तक रेल सडक को डबल करने का काम और पूल के निर्मान का काम नरेंद्र मोदी सरका ने किया लखी सराई वालो जरा जोड से ताली बजाना मुंगेर में एंजिनिरिंग कॉलेज थाफित करने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने किया मुंगेर में मेडिकल कॉलेज बनाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया इसके साथ साथ रोड़ वेज के लिए तीन लाग करोड के तेरा तेरा ग्रिन फिल्ड एक्सप्रेस वे नरेंद्र मोदी जी ने दिये है 45 अज़ोर करोड रुपया बारत माला के तहेद दिया 28,500 करोड रुपया बिहार और जारखन के एक्सप्रेस वे के लिए दिया 6,800 करोड की लागत से गंगा पर पूल और सडक 19 को मंजूरी दी 3,400 करोड की लागत से राष्ट्रिय राजमार्क की परियोदना ये लागू की लगबग लगबग 230 करोड लंबा असाम दर्बंगा एक्सप्रेस वे भी चलाया मधूवनी प्रदानमंत्री सडक योदना 175 करोड की बनी डेलवेज में 13,400 करोड उपे से पतना में मेट्रो का काम सुरू किया सुपोल अररया 96 किलोमिटर 1600 करोड और 1226 करोड रेलवेज ट्रेक का पचासी नए ओवर बिजो के साथ इलेक्ट्रिफिकेशन विद्ध्यूती करन करने का काम ये नरेंद्र मोधी सरकार ने किया दर्भंगा में उडान योदना से दर्भंगा को जोड़ा और सीवर जनपत में कैंद्रिय विद्ध्यालय नवदय विद्ध्यालय डिगरी कॉलेज जनजारपूर में मेडिकल और एंजिनरिंग कॉलेज भीर कुवर सिंग महाविद्ध्यालय बक्सर में गवर्मेंट एंजिनरिंग कॉलेज कोसी नदी पर 130 मेगावाट की जल विद्ध्यूत परियोदना नरेंद्र मोधी जी ने दी है 1360 मेगावाट की समतावाला एंटी पीसी का बक्सर के चोसा में एक पावर प्लांट बनाने का काम चालू हुआ है और मधेपुरा में मचली चारा मिल भी स्थापीत करने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है मैं आज यहां नितीस बाबु को पूछना चाहता हूँ नितीस बाबु आपने क्या किया इसका हिसाब दीजे बिहार वालो मुझे एक बात कहनी है जो आदमी जो नेता हर बार घर बडले इस पर विश्वास कर सकते हैं क्या जोर से बोलिये कर सकते हैं क्या ऐसे व्यक्ति के हाथ में बिहार सोपना चाहिए क्या मित्रों उनको भी मालूम है इसलिए आज कॉंग्रेस के घर पर जाकर चौकट पर बैठे हैं फिर से देश के प्रधान मंत्री बनने के लिए उनको प्रधान मंत्री बदान मंत्री कुछ नहीं बनना है कामखा लालू जी को इस आयू में वो उद्मूर्ख बना रहे हैं नितीज बाबू यहीं रहना चाहते हैं मुक्य मंत्री रहना चाहते हैं और इसी बहाने सारे भादपा विरोध्यों को एकटा किया अभी एक बहुत बड़ा फोटो मैंने देखा और बहुत बड़ा फोटो देखकर मुझे आश्चरे हुआ उन्होंने कहां बीस पार्टिया आई है बीस से ज्यादा पार्टिया एकटा होगे वह बात तो सही है बीस से ज्यादा पार्टिया इकट्या कर ली नितिस बाबो मगर ये बीस पार्टिया है कौन ये बीस पार्टिया वो है जिनोंने 2004 से 2014 में 20 लाग करोड रुपे का गपला, गोटाला और ब्रस्टाचार किया है और ये बिहार की भूमी ये बिहार की भूमी जय प्रकास की भूमी है जहां से ब्रस्टाचार के खिला पांदोलन शुरू हुआ था नितिस बाबो आपको सर मानी चाहिए 20 लाग करोड के गपले, गोटाले, ब्रस्टाचार करने वाले कॉंग्रेस, लालू प्रसाद यादव और अर्विंद केजरीवाल के साथ बैठ कर आप सत्ता हथियाने का प्रयास करे हो मुझे बताओ, लखी सराई वालो, मुंगेर वालो मुझे बताओ, जो आदमी सत्ता के लिए सारे सिद्धानतों को छोड़ दे इसका भरोसा कर सकते हैं क्या जोर से बोलिये कर सकते हैं क्या अरे नितिस बाबु आपकी तो राजनितिक पैदा इसी ही ब्रश्ट्राचार का और लालू का विरोध करकर सुरू हुई आपके राजनितिक की सुरूआत इंदिरा गांदी के ब्रश्ट्राचार की खिलापत से हुई और आप मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के चारा गोटाले का विरोध करकर बन गए अब मैं पूछना चाहता हूँ किस मुख से आप कॉंग्रेस पार्टी और लालू प्रसाद यादव के साथ बैठ कर मुंगेरो और लखी सराई की जनता के सामने आएंगे आपको जवाब देना है और मित्रो एक कॉंग्रेस पार्टी भी अजीब प्रकार की पार्टी रादनीती में कोई भी नेता को पहली बार लॉंच किया जाता है हम तो एसी पार्टी से आते हैं जहां नेता का लॉंचिंग नहीं होता जनता ही नेता को लॉंच कर देती है मगर कॉंग्रेस हर साल 20 साल से कितने साल से जरा जोर से बोलो 20 साल से एकने साल से 20 साल से राहूल बाबा का लॉंचिंग कर रही है मगर यह लॉंची नहीं होते हैं इस बार भी कॉंग्रिस ने पटना में राहूल बाबा का लॉंचिंग का एक विफल प्रयास किया है मैं आप सभी को जो लोग वहां बैठे थे उनको बताना चाहता हूं बिहार की जनता कभी प्रस्टाचारियों के साथ नहीं रह सकते। मित्रो मुझे बताओ देश के अगले प्रदान मंत्री अगले प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी भारतिय जनता पार्टी की ओर से 24 में हमारा नेतुर्टव करने वाले हैं। मुझे बताओ बिहार में सभी की सभी सिटे नरेंद्र मोदी जी को दोगे क्या। जरा जोर से बोलो दोगे क्या। बिहार को एक जंगल राज से फिर से मुक्त कराओगे क्या एक ब्रश्टाचार करने वालों को मुझ तोड जवाब दोगे क्या मित्रो मैं फिर से एक बार कहना चाहता हूँ जो लोग सक्ता के लिए लालू और कॉंग्रेस के साथ जा रहे हैं उनी के कारण गुंडाराज, बालू माफिया, सराब माफिया और हत्यारों के जखिरे बिहार के अंदर आए बिहार की कानून और विहस्ता की परिस्तिती दीन प्रतिदीन चर्मराती जा रही है और दूसरी और मोदी जी के नेत्रुत में एंडी ये फिर से एक बार एक जूट होकर जनता के सामने आ रहा है 2024 में बिहार की जनता को तै करना है कि 20 बार फेल लॉंचिंग करने वाले राहुल बाबा चाहिए या नरेंद्र मोदी जी चाहिए मुझे बताओ 20 बार फेल लॉंचिंग करने वाले राहुल बाबा चाहिए या नरेंद्र मोदी जी चाहिए जोर चे बोलो कौन प्रदान मंत्री बनेगा माताओ भाई ओ बेनो आज इतने खड़ा बोसमने आप सभी लोग यहां आए हैं मुझे तो आशा भी नहीं थी मैं आपके दर्सन कर पाऊंगा मगर इस्वर की कुपा हो गई और आज यहां से जाकर मैं भी असोगदाम के दर्सन करूंगा मगर आज लखी सराय में लखी सराय और मुंगेर वालों को एक संकल्प लेना है कि जिनोंने दल बदल करा है विश्वास गात किया है और ड्रश्टाचारियों के साथ बेटे हैं उनको दंड देने का काम सबसे पहले मुंगेर लोग सबाने करना है लखी सराय वारा में करना है करोगे क्या जोर से बोलो करोगे कमल के निसान पर बटन दबाओगे 24 और 25 में भाजपा NDA की सरकार बनाओगे 24 में मोदी जी को फिर से प्रदान मंत्री बनाएंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए उठाइए दोनों हाथ सभी सीट जितने के संकल्प की मुठी बिचे और जोर से बोलिए भारत मता की भारत मता की भारत मता की वंडे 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 बहुत बहुत दन्यवाद अभार भाई सहव निश्ची तोर पर आपका अभिबादन सुनकर के लखी सराई की जनता उर्जावान भी थो गई और मैं धन्वाद ग्यापन के लिए